Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। बहुत ही क्यूट हेयर स्टाइल की वीडियो शेयर करने लगी हूँ, Twin braids की। तो होप गाइस आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना और हो सके तो मेरी वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी कर देना। तो चलिए गाइज़ बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़ आज मैं हेयर स्टाइल कर रही हूँ जशन के। बहुत ही सुंदर Twin braids मैं बनाऊंगी बिल्कुल अलग तरीके से। तो सबसे पहले मैंने जशन के बालों पर अच्छी तरह से ऑयलिंग की है, क्योंकि बिना ऑयलिंग के मैं उसके बालों में कॉम्बिंग ही नहीं कर सकती हूँ। उसके बाल बहुत ज़्यादा हैवी हैं, बालों की लेंथ बहुत ज़्यादा लंबी है। टेंगल्स मैंने अच्छी तरह से सारे रिमूव कर लिए हैं। तो सबसे पहले Twin braids करने के लिए आप देख सकते हैं कि मैंने फ्रंट से इस तरह से बाल लिए हैं, हाफ बाल मैंने आगे से लिए हैं और उस पर अच्छी तरह से कॉम्बिंग कर रही हूँ। अच्छी तरह से जशन के बालों में मैंने ऑयलिंग की हुई है, मस्टर्ड ऑयल मैंने उसके बालों पर लगाया है। ऑयलिंग करने से ना जो हेयर स्टाइल है, जो ब्रेड है, उसकी लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। ऑयली ब्रेड इतनी ज़्यादा सुंदर लगती है, बिल्कुल डार्क ब्लैक शाइनी ब्रेड लगती है। और जशन के बालों की लेंथ बहुत ज़्यादा लंबी है, बाल बहुत ज़्यादा हैवी हैं, तो मुझे ऑयलिंग करनी ही पड़ती है। बिल्कुल ड्राई हेयर में तो मैं कोई भी उसके बालों में कुछ भी नहीं कर सकती हूँ, कॉम्बिंग तक उसके बालों में नहीं होती है जब तक अच्छी तरह से मैं ऑयलिंग नहीं करती हूँ, टेंगल्स रिमूव कर लूँ फिर ही अच्छी तरह से उसके बालों पर मैं कॉम्बिंग करती हूँ। देखिए सबसे पहले मैंने फ्रंट से इस तरह से बाल लिए हैं और उस पर मैंने ये पतला वाला रेड कलर का एक रबड़ बैंड डाल दिया है। बहुत ही क्यूट सिंपल सा गर्ली हेयर स्टाइल है। आप अपनी बेटी के ऐसे हेयर स्टाइल कर सकते हैं। स्कूल अगर आपकी बेटी जाती है तो उसके ऐसा हेयर स्टाइल कर सकते हैं। आप चाहे तो इसमें रिबन भी वेयर करके डाल सकते हैं, बड़ा क्यूट हेयर स्टाइल लगेगा। तो देखिए इस तरह से मैंने इस तरह का एक पतला सा red ribbon red rubber band का यूज़ किया है। इसके बाद मैंने Twin braids बनानी है। फ्रंट से बाल मैंने पहले लिए हैं और अब मुझे Twin braids बनानी है। बालों को मैंने दो हिस्सों में बांट लिया है। आप चाहे तो फिश टेल ब्रेड बना सकते हैं, खजूरी ब्रेड बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर सिंपल ब्रेड बना रही हूँ। आप चाहे तो इसमें रिबन भी वेयर कर, रिबन वेयर कर सकते हैं अगर आपकी बेटी स्कूल जाती है, या फिर वैसे आपको ये वाला हेयर स्टाइल करना है तो आप किसी एसेसरी, हेयर एसेसरी का यूज़ भी कर सकते हैं। तो जशन की ब्रेड्स आप देख सकते हैं कि उसकी ब्रेड, ऑयली ब्रेड्स कितनी ज़्यादा सुंदर लगती हैं। बिल्कुल क्लोज से मैं आपको दिखा रही हूँ।
जब उसके बालों में अच्छी तरह से टेंगल्स रिमूव हो जाते हैं ना, ऑयलिंग की होती है, तो बड़े ही प्यारे उसके बाल लगते हैं। कॉम्बिंग बड़ी अच्छी तरह से हो जाती है, बाल इतने सुंदर, इतने शाइनी उसके बाल लगते हैं। जशन के बाल ना वैसे थोड़े करली हैं, बट जब से मैं आयुर शैम्पू का यूज़ कर रही हूँ ना, उसके बाल करली कम हो गए हैं। पहले उसके बाल बहुत ज़्यादा करली थे, अब उसके बाल थोड़े स्ट्रेट होने शुरू हो गए हैं। आयुर शैम्पू के यूज़ से ही उसके बाल इतने ज़्यादा अच्छे हुए हैं और मस्टर्ड ऑयल, इन दोनों चीज़ों से ही उसके बाल इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, हेल्दी हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने ब्रेड की है। जब भी हम कोई स्कूल टाइम वाला हेयर स्टाइल करते हैं ना, तो वो ऑयली हेयर में ही अच्छा लगता है, क्योंकि जब भी हम अपने बच्चों को स्कूल के लिए रेडी करते हैं, अपनी बेटी को रेडी करते हैं, तो सबसे पहले हम उसके बालों पर ऑयलिंग करके ही ब्रेड बनाते हैं, करेले करते हैं। तो इसीलिए जशन के जब भी मैं कोई भी वीडियो बनाती हूँ, सबसे पहले मैं ऑयलिंग ही करती हूँ। ऑयलिंग करने से उसके बाल बालों की लुक बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। तो देखिए जिस तरह से मैंने एक ब्रेड बनाई थी, उसी तरह से अब मैं दूसरी ब्रेड बना रही हूँ। जशन की ब्रेड्स इतनी ज़्यादा लंबी होती हैं ना कि करने में पाँच दस मिनट लग जाते हैं। मेरी बेटी के बाल काफ़ी ज़्यादा छोटे हैं, उसके बालों पर हेयर स्टाइल करने में मुझे जस्ट एक से दो मिनट ही लगता है। जशन के बाल लंबे हैं, टेंगल्स रिमूव करने होते हैं, फिर ब्रेड बनाने में काफ़ी टाइम लग जाता है। वैसे जशन को मैं पूरा वीक जूड़ा करके ही रखती हूँ। तो देखिए इसी तरह से मैंने ये वाली दूसरी ब्रेड बनाई है। ब्रेड्स की लुक आप देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही हैं। ऑयली हेयर में तो लुक और भी ज़्यादा अच्छी आई है। तो अब दोनों ब्रेड्स पर मैंने अलग-अलग से रबड़ नहीं डाली है, दोनों को मैंने एक साथ ही पतला सा रबड़ बैंड डाल दिया है और इस तरह से मैंने ये वाला हेयर स्टाइल किया है। आपको ये वाला हेयर स्टाइल कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी। तो देखिए गाइज़ लास्ट में इसकी लुक कुछ इस तरह से आई है। ब्रेड्स कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही हैं। होप गाइज़ आपको भी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें, क्योंकि आप सब वीडियो ज़रूर देखते हैं बट लाइक करना शायद भूल जाते हैं। होप गाइज़ आपने अभी तक वीडियो को लाइक ज़रूर किया होगा और चैनल को सब्सक्राइब भी किया होगा। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी, तब तक के लिए thank you, bye.